Welcome back to my YouTube channel paper hacker. मैं Suraj raj आज आपके लिए लेके आऊँ बेटा bsc 3rd year वालों के लिए। आपको पता है 2022 में अभी 8 तारीख को, जनवरी 2000, आप देख रहे हैं जनवरी में 8 तारीख को, ठीक है, 8 जनवरी को आपका पेपर होने वाला है improvement वाला, MJPRU रोहिलखंड यूनिवर्सिटी वालों के लिए। तो ये सिर्फ MJPRU रोहिलखंड यूनिवर्सिटी वाले छात्रों के लिए इंपॉर्टेंट है। केमिस्ट्री के तीनों पेपर के लिए बात बताऊंगा इसी एक ही वीडियो में। केमिस्ट्री के तीनों पेपर, inorganic, organic, physical chemistry, हमें तीनों में क्या-क्या पढ़ना है। Improvement एग्जाम जो हो रहा है आपका 8 जनवरी को, मतलब कि कल होने वाला है, आज 7 जनवरी है, कल। <clears throat> मैंने आपको बताया कि एक या दो दिन पहले मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देता हूं, आप उसको ध्यान से पढ़ना है। अब तक आपने क्या पढ़ा मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन आज की बात क्या पढ़ेंगे वो ध्यान देना है। ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, इनको रट लेना अच्छे तरीके से, ठीक है। मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसको रट लेना है आपको, क्योंकि यहां से क्वेश्चन आपके एग्जाम में बनेंगे। समझ लो बहुत अच्छे नंबर लेके आना है, 85% प्लस को मैंने जो बोलता हूं वही बात कह रहा है, 85% प्लस यहां से मिलेगा, समझ लो देखने के लिए। 70% देखो हमने 85% यदि मैंने पहले बोला कि तीनों सब अच्छे तरीके से पढ़ेंगे, तब कुछ बच्चे क्या करते हैं कि पहले पेपर को पढ़ लेते हैं, दूसरे पेपर को पढ़ लेते हैं, मतलब ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक को पढ़ लेंगे, फिजिकल को छोड़ देते हैं। तो ऐसी गलती मत करो बेटा, सबको पढ़ के चलो। और मैं आपको एक बात और बता दूं, ध्यान से समझना, मैंने आपके लिए जो MCQ क्वेश्चन आएंगे, मतलब बहुविकल्पी क्वेश्चन आते हैं आपके पेपर में आएंगे 10, उसमें से 5 क्वेश्चन करने होंगे, ठीक है, समझ रहे हो, 5 क्वेश्चन आपको करने होंगे। अब जब 5 क्वेश्चन आप करोगे, याद रखूं वो 20 नंबर के होंगे बेटा, 20 नंबर, और 20 नंबर आपको पाना है ना, तो हमने प्ले स्टोर पर, प्ले स्टोर जानते हो, प्ले स्टोर सब जो ऐप डाउनलोड करते हैं, तो प्ले स्टोर पर हमने ऐप बना रखे हैं, मतलब कि जूलॉजी का अलग, केमिस्ट्री का अलग, फिजिक्स का अलग, मैथ का अलग, MCQ क्वेश्चनों का। आप वहां जाओ, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है हमने, play store all notes download install जो होता है उस पर टच करेंगे लिंक पर, तो हमारे सारे खुल जाएंगे ऐप। उस एप्लीकेशन को आप केमिस्ट्री से छात्र हैं तो केमिस्ट्री के तीनों, मतलब कि ऐप होगा, उसमें ऐप में केमिस्ट्री MCQ आमा में लिखा होगा केमिस्ट्री तीनों पेपर MCQ, तो उसमें आप MCQ मतलब बहुविकल्पीय क्वेश्चन हो गया, आप उसको वो उस ऐप को डाउनलोड कर लो अपने फोन में और वहां से अपने MCQ क्वेश्चनों को पढ़ लो, फटाफट पढ़ लोगे, पीडीएफ होगी तो आपके फोन में आ जाएगी, मतलब पूरा पीडीएफ बना हुआ है उसमें ऐप में, आप फटाफट पढ़ लेना। वहां से आपके 20 नंबर पक्के होंगे, पूरे 20 नंबर, समझ रहे हो, 20 नंबर यहां से पक्के होंगे, मतलब कि आपको अच्छा नंबर से पास होना है बेटा, समझ रहे हो। Improvement आप क्यों डाला है, वो बहुत सारे बच्चे ने जिसकी परसेंटेज कम है इसलिए डाला है, मतलब 50% नहीं बन रही उनकी फाइनल में जाके, तो थोड़ी मेहनत कर लो। मेहनत यही है कि जो ऐप है उसको डाउनलोड कर लेना, जितने छात्र हैं, याद रखना MJPRU रोहिलखंड, इससे बाहर कुछ नहीं जाएगा, समझ रहे हो। और फेल करने वाला आपको कोई फायदा नहीं है, समझ लो, ध्यान रखो इस बात को। बस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, Paperhacker यूट्यूब चैनल को, और इस वीडियो को आप BA by paper hacker YouTube channel पर भी देखते होंगे, ठीक है। तो BA Sorry BSc by paper hacker पर चल देखते होंगे और bcom बाई Paperhacker भी हमारा चैनल है, जिसमें bcom की वीडियो डालते हैं, BA पे BA की और bsc की bsc बाई Paperhacker पर। तो bsc वाले भी चैनल पर भी आप इस वीडियो को देखेंगे, ठीक है। तो सभी छात्र याद रखें, MCQ क्वेश्चनों की हमारे एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लें, या फिर एप्लीकेशन में कोई दिक्कत आ रही है, एप्लीकेशन में कोई दिक्कत नहीं आई, कोई इशू नहीं आएगा। यदि फिर भी किसी प्रॉब्लम आ रही है किसी फोन में, यदि छोटा फोन होता है दिक्कत होती है, तो हमारे हमारे नोट्स को डाउनलोड कर सकते हैं जिसका हमने पीडीएफ बनाकर दे रखा है, उसको आप बाई करना पड़ेगा, मतलब उसको बाई करना पड़ेगा तभी आप हो पाएंगे, ठीक है। तो बाई करने का झाड़ी हमने खत्म कर दिया, फ्री में आपको दे रहे हैं, आप जाके डाउनलोड कर लो वहां से। देखो हम तो सब कुछ यार आपको फ्री, अब नोट्स भी आपको फ्री देंगे, चिंता करने की जरूरत नहीं है। आप जैसे पीडीएफ जाके निकलवाना चाहते हो, फिर उसके बाद कैफे पे जाके निकलवाना चाहते हो खुद से, तो आपको वही पे करने पड़ेंगे वैसे। और वरना फ्री में पढ़ना चाहते हो तो एप्लीकेशन डाउनलोड कर लो प्ले स्टोर से। हमने अपने खुद एप्लीकेशन बनाकर प्ले स्टोर पर पब्लिश कर रखी है, सौ से ज्यादा मैंने एप्लीकेशन प्ले स्टोर पर पब्लिश कर रखी है, तो आप जाके वहां से डाउनलोड करो, अपनी पढ़ाई करो, कोई दिक्कत ही ना है। मतलब सब कुछ हम आपको कर रहे हैं जितनी सुविधा हमसे हो रही है, और वो हम करेंगे आगे भी, ठीक है। तो आपको क्या करेंगे, Paper Hacker यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। चलो स्टार्टिंग करते हैं, आपको क्या क्या पढ़ना है, कल को जो पेपर होने वाला है उसकी बात करने वाले हैं। और MCQ की जो वो है उसको जरूर डाउनलोड कर लेना, क्योंकि बेटा 20 नंबर का MCQ है, याद रखना, फिर मत कहना मुझसे। देखो एक बैलेंस बॉन्ड थ्योरी को याद करेंगे, बीबीटी जिसे कहते हैं बैलेंस बॉन्ड थ्योरी, इसकी लिमिटेशन को याद कर लेना, और सीएफटी थ्योरी को याद कर लेना, मोस्ट इंपोर्टेंट है, याद रखना। ये जब भी पूछेगा तो लॉन्ग में पूछेगा आपसे, लिमिटेशन के बाद में पूछेगा। एल एस वन को याद कर लेंगे, जो बता रहा हूं भाई याद करना है, ठीक है। चलो इस पेपर में इतना याद करना है। पेपर में देखो यहाँ दो क्वेश्चन क्लियर हो गए, इतना ध्यान रखना तो है जो जो बता रहा हूं। उसके बाद में देखो यहाँ इस क्वेश्चन को याद रखना, फास्फोजीन बनाने की विधि, उनके गुण, उनके उपयोग के बारे में देख लेना, मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसको याद करेंगे। टिक लगा लिया आपने, टिक लगा लो, याद रखो इस पेपर में क्या क्या याद करना है। क्यूरी ताप short में पूछ सकता है, क्यूरी ताप को याद कर लेना। मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी, उसके बॉन्ड ऑर्डर को याद कर लेना, मोस्ट इंपोर्टेंट है। ऑक्सीजन के बारे में, कार्बन डाइऑक्साइड और कार्बन मोनोऑक्साइड, नाइट्रोजन के बारे में, एक बार टिक लगा लो फटाफट। डी वन से लेकर डी नाइन तक के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास को याद कर लेना, मोस्ट इंपोर्टेंट है। 2000 कल की बात कर रहा हूं, कल के पेपर में आने वाले क्वेश्चन है ये, मोस्ट इंपोर्टेंट है। देखो ये hard and soft H S A B पर टिप्पणी पूछता है इस प्रकार से, मतलब hard and soft acid and base पर टिप्पणी लिखी है, इसको याद करो, मोस्ट इंपोर्टेंट है, टिक लगाओ। <coughs> सॉरी, इसको देखो, सिलिकॉन और सिलिकॉन के प्रकार बनाने की विधि, सिलिकॉन मोस्ट इंपोर्टेंट है, लगाओ इस पर टिक। और स्पेक्ट्रम केमिकल सीरीज को याद कर लेंगे, short में पूछेगा आपसे, लगाओ इसको, टिक लगाओ फटाफट। धातु कार्बेल्स, इसको देखो, टिक लगाओ बेटा इसको। और इसमें ई ए एन के नियम, ई एन नियम और 18 इलेक्ट्रॉन रूल जिसे कहते हैं अक्रिय गैस के अंदर, ये पूरा क्वेश्चन एक में पूछा जाता है, ये short में पूछेगा, लगाओ। हीमोग्लोबिन की संरचना short में पूछेगा, लगा लो। एसएन और एसएन वन टू इसको पढ़ लो बेटा, थोड़ा संघर्ष तो करना पड़ेगा, ये मत समझो कि फ्री में तुम्हें पास हो जाओगे, अच्छे नंबर लाना है, पिचासी परसेंट लाना है तो फ्री में हो जाओगे, ऐसा नहीं, थोड़ा संघर्ष करना पड़ेगा, पढ़ाई तो करनी पड़ेगी। ये ज्यादा क्वेश्चन नहीं है, चुट चुटकी में याद हो जाते हैं ऐसे क्वेश्चन, ठीक है। एसिड अम्ल वर्षा को याद करो, लगा लो अम्ल वर्षा के बारे में, टिक लगाओ। <clears throat> और उसके बाद में <clears throat> डी ब्रोंगली तरंग समीकरण पर टिक लगाना, डी ब्रोंगली तरंग समीकरण। हुंड का रूल मोस्ट इंपोर्टेंट लगा लेना। हाइब्रिडाइजेशन, संकरण किसे कहते हैं, एसपी संकरण, एसपी टू संकरण, टिक लगा लो। इतना आपको पढ़ लेना है, ठीक है, समझ में आ रहा है, इतना हो गया, बस इतना ही पढ़ लो। हाइड्रोजन बॉन्ड हो सके तो हाइड्रोजन बॉन्ड को ही पढ़ लेना, हाइड्रोजन बॉन्ड शॉर्ट में पूछेगा पूछेगा तो बस इतना, ये फर्स्ट पेपर में है बस, ठीक है। देखो ज्यादा नहीं है यार पेपर, ये तो चुटकियों में क्वेश्चन को याद कर लोगे, और ये तुमने अब तक पढ़े होंगे सब, बस एक बार थोड़ा सा रिपीट करना है अच्छी तरीके से, इनको अच्छी तरीके से देख के जाना है इन क्वेश्चनों को, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर टिक लगा लो। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है हमारा ऑर्गेनिक, इनऑर्गेनिक मैंने कर लिया। अब सेकंड पेपर देखो, सेकंड पेपर bsc 3rd year के सेकंड पेपर में केमिस्ट्री में कौन कौन से याद करना है, बहुत ज्यादा। ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक बनाने की विधि मोस्ट इंपोर्टेंट है, ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक बनाने की विधि और कार्बन लिथियम यौगिक बनाने की विधि लगा लो, बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है। पिरोल और पिरिमिडीन बनाने की विधि दोनों को पढ़ लेंगे, बस थोड़ा सा इनमें थोड़ा सा अंतर होता है, कोई खास अंतर नहीं होता ज्यादा। पिरोल और पिरिमिडीन बनाने की विधि अच्छे तरीके से पढ़ लेना। बहुलीकरण मोस्ट इंपोर्टेंट है बेटा, बहुलीकरण जिसे पॉलीमराइजेशन कहते हैं, ये दो टाइप का होता है, एक होता है योगात्मक बहुलीकरण, एक होता है संघनन बहुलीकरण। दोनों बहुलीकरण के बारे में याद कर लेना, मोस्ट इंपोर्टेंट है दोनों भागों के बारे में, मोस्ट शॉर्ट में पूछेगा। ग्लूकोज के रिंग स्ट्रक्चर के बारे में पढ़ेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट बेटा। और लाइनॉन सिक्स बाई सिक्स के बारे में पढ़ेंगे, टेफ्लॉन बनाने की विधि पढ़ेंगे, ठीक है, इतना पढ़ो। उसके बाद में आता है, नीचे आ जाओ, सल्फागु एडिनिन बनाने की विधि, इसको पढ़ेंगे, ठीक लगाओ बेटा। अमीनो अम्ल बनाने की विधि, अमीनो अम्ल, डीएनए आरएनए में अंतर पढ़ जाएँगे बेटा। यार पढ़ने में क्या है, एक दिन में खत्म कर दोगे इनको, ठीक है, आपको कोई ज्यादा थोड़ी नहीं है, आप सब पढ़े हुए हैं, इनको बस एक बार देखना है ध्यान से। न्यूक्लिक अम्ल के घटक मोस्ट इंपोर्टेंट है, लगा लो, ठीक है। सल्फोमाइड के बारे में पढ़ लेना। और उसके बाद में प्रोटीन की संरचना, इसमें रंजक मोस्ट इंपोर्टेंट है, ठीक है। फिनॉल फॉर्मेल्डिहाइड रेजिन बनाने की विधि और यूरिया फॉर्मेल्डिहाइड रेजिन बनाने की, इन, इन दो में से एक आएगा, इन दो में से एक आएगा बेटा पेपर में, देख लेना ध्यान से। देखो यार एक तुम पता है, एक बात तो तुम्हें इसको क्लियर हो गया कि भैया हमें क्या क्या करना है। लगभग में देखो दस को, छह क्वेश्चन पूछेगा जिसमें से एक लॉन्ग क्वेश्चन करना होगा, ठीक है, तो हमें थोड़ी संघर्ष तो करना पड़ेगा। उसके बाद में दस आपसे शॉर्ट पूछेगा जिसमें से पाँच शॉर्ट करने होंगे, और, और दस आपसे क्या पूछेगा, दस आपसे क्या पूछेगा, दस आपसे पूछेगा बहुविकल्पी क्वेश्चन जिसमें से पाँच करने होंगे। ये सारे क्वेश्चन, बहुविकल्पी क्वेश्चन की चिंता मत करो, हमारे ऐप को डाउनलोड कर लो जो प्ले स्टोर पर है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहाँ जाके देख लो बेटा, वहाँ से पढ़ लो, बस कोई दिक्कत नहीं है, आराम से जिंदगी समझ जाएगी, पास हो जाओगे बहुत अच्छे नंबर से। समझ में आ गया, इतना आपने टिक लगा लिया, चलो ठीक है, छोड़ो। अब देखो, अब पहुँच जाओ अब पहुंचो पेपर नंबर तीन में, फिजिकल, आप जिसे फिजिकल केमिस्ट्री कहते हैं, ठीक है, इसमें पहुंचो, फिजिकल केमिस्ट्री में पहुंचो, केमिस्ट्री थर्ड पेपर में। केमिस्ट्री थर्ड पेपर में देखो सरलीकरण तरंग समीकरण मोस्ट इंपोर्टेंट है बेटा, इसको पढ़ लेना, मोस्ट इंपोर्टेंट है। और हुक का नियम मोस्ट इंपोर्टेंट इसे कहते हैं बेटा, पूछता है ये बहुत ज्यादा, इसको याद कर लेंगे। मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी में बता चुका हूं, बैलेंस बॉन्ड थ्योरी बता चुका हूं वहां ऊपर, तो यहां याद करने के लिए बोहर बोहर सिद्धांत, बोहर का सिद्धांत और सीमाएं मोस्ट इंपोर्टेंट है, लगा लेना, ठीक है। कॉम देखो कॉम्पटन इफेक्ट के बारे में पढ़ लेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है, लगाओ बेटा इसको, ये पढ़ना है बेटा। रमन इफेक्ट के बारे में पढ़ लेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है। हाइजेनबर्ग का अनिश्चितता का सिद्धांत पढ़ेंगे, इसमें पढ़ के जाएंगे, ठीक है। इसको याद रखना बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है बेटा, एग्जाम में पूछेगा, ये सारे क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे एग्जाम में, देख लेना। कृष्ण का विकिरण जिसे ब्लैक बॉडी डिटेक्शन के बोलते हैं, इसको देख लेना, ठीक है। बल नियतांक, इसको पढ़ लेना, पढ़ लेना, एक बार पढ़ लोगे ना तो बना बना के लिखा आओगे, समझ रहे हो मेरी बात को, बना बना के लिखाओगे यदि आप पढ़ लोगे, पढ़ोगे ही नहीं तो बना के कहां से करके आओगे, मतलब कोई भी क्वेश्चन छोड़ के बताना, मैं बता रहा हूं कल के पेपर में भले ही तुम्हें याद ना हो, लेकिन उसके बारे में बना बना के चले आना, छोड़ के नहीं आना है, इस बात को भी याद रखना है आप सबको, ठीक है। कॉपी को पूरा अच्छी तरीके से करके आना है, जैसे मैंने आपको तरीका बताया था करने का, वही। उसके बाद में आपको देखो यहाँ है प्लांक का विकिरण क्वांटम सिद्धांत, इसको देख लेना, प्लांक का विकिरण क्वांटम सिद्धांत, इसको, ठीक है, इसको देख लेना। तनुता का नियम, देखो आइंस्टीन के प्रकाश रासायनिक तनुता का नियम, इसको एक बार पढ़ लेंगे, पढ़ लेंगे बेटा, पढ़ लोगे तो बना बना के कर आओगे यार। देखो कर लो, थोड़ा सा मेहनत कर लो बेटा, क्योंकि ये साल चली गई ना तो बार बार नहीं आने वाली है, समझ रहे हो, जो टाइम चला जाता है फिर बार बार नहीं आने वाला, थोड़ा संघर्ष कर लो, ठीक है। और राउल्ट का नियम याद कर लेना, प्रकाश रासायनिक अभिक्रिया को याद कर लेना, और हो सके लेवर्ट और बियर का नियम याद कर लेना, ये वाला, ठीक है। और एक लास्ट में यही कहूंगा कि विद्युत चुंबकीय किस प्रकार आयोजित इलेक्ट्रॉन से संबंधित होते हैं, ये पूछ लेता है, बस इतना पढ़ लेना, इसके बाद कुछ नहीं कहूंगा कि फालतू कुछ और पढ़ो, यहीं से क्वेश्चन फंस जाएंगे, काफी यहीं से मिलेंगे आपको, ठीक है। तो इतना क्वेश्चन आप अच्छी तरीके से याद करके जाएंगे इन क्वेश्चनों को, ज्यादा ज्यादा कितने क्वेश्चन हो जाएंगे तुम लगा लो, चार ये है, पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, मतलब यार ज्यादा नहीं है, मतलब फिलहाल देखे जाए तो पेपर को हिसाब से हमने ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट दिए हैं आपको। ये सारे कुछ आपने पढ़े होंगे, मुझे पता है ये सब कुछ आपको पढ़े हुए हैं और इनको आप ध्यान दे, बहुत अच्छे ध्यान से देख रहे हैं। इन क्वेश्चनों को आप बहुत अच्छे तरीके से रट के जाना है, ठीक है, तुरंत छाप देना है। और मान लो गलती से कोई भी क्वेश्चन आपको समझ में नहीं आ रहा है, आप भूल के चुके हैं, लेकिन उसके बारे में आप छोड़ना चाहते हैं, छोड़ के मत आना। मैं यही कहूंगा कि आप बना बना के कर आना, लेकिन करके जरूर आना, लेकिन छोड़ के नहीं आना। मतलब बना बना के भी आ जाए ना, बना बना के भी कर सकते हो, लेकिन छोड़ के नहीं आना है तुम्हें, ठीक है, कोई भी दिक्कत नहीं होगी। बाकी मैं इसके फिजिक्स के लिए, जूलॉजी के लिए, बॉटनी के लिए सबके पेपर बना रहा हूँ अलग अलग, तीनों पेपर का एक साथ में MJPRU और रुहेलखंड यूनिवर्सिटी के लिए। तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर देना और ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को शेयर करना। Thank you for watching video, bye bye दोस्तों, थैंक यू.